हाई एवरिवान दिस इस सुभासी इस बहुत इंट्रेस्टिंग स्टेज पर है अभी एक सार पुल ब्याक आने वाला है देखिए किस तरीके से सार पुल ब्याक हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं पहले मैं आपको बताता हूं हो त्रेड मिसना हो यहां पर अगर देखेंगे तीन से चार दिन मार्केट गिर चुका है और आज फिनिप्टी का एक्सपेरी है प्रोबाबिलिटी के हिसाब से अगर आप लोग देखो कि तीन से चार दिन गिरने के बाद थोड़ा सा पॉज होना चाहिए यहां पर कोई पी कि पहुझ चैंडल हम भी तक मिला नहीं है अगर यह क्या पड़ कर सकते हैं तो वह पाई कर रहे हैं कि निए पुल बैक के लिए आप लेवल पर क्यों फूल बैक होगा चलिए आपको बताता हूँ अगर आप लोग देखोगे यहां पर मार्केट यहां पर बहुत सा लोग क stop loss होना चाहिए था क्योंकि market रुका फिर यहां पर पहुज लिया ऊपर गया नीचे की तरफ लेकिन यह लेवल पर बहुत टाइम से same level पर trade कर रहा है market ना break कर पा रहा है significant कल अगर आप लोग देखोगे जब stop loss के levels break हुए market बड़ा candle बना है stop loss के level जब break हुए market बड़े candle बना है that means जहां पर यह pause बना था उसके बाद एक बड़ा candle बना था लेकिन current level पर यह बन नहीं पा रहा है तो that means हम लोग का buying level कहां पर अगर exactly यह spot अगर यह cross कर देता है 39,000, 250,300 के आसपास होगा यह अगर cross करता है फिर मेरा target हो जाएगा somewhere around 450 450 that means इसी level तक तो मैं यह selling के लिए अभी इंट्रेस्टेड नहीं हो internet के अंदर मैं इंट्रेस्टेड हूँ कभी यह level cross करेगा 39,250,300 यह level cross करेगा फिर मुझे 300 points का momentum upside मिल सकता है यह थोड़ा से negative आपको दिख रहा होगा हम लोग उसे wait करते हैं यह जब turnaround होगा बाइंग के लिए बहुत अच्छा opportunity मिलेगा तो चलिए market थोड़ा सा भी पहुज लेने का कोसिस कर रहा है है like a set किने में यहां entry करने वाला था लेकिन जिस तरी के से slide हो रहा है मैं समय रहा हूं इस level पर trade करूंगा quantity मेरा बहुत मतलब कम रहेगा इस point पर मेरा aggressive quantity इसी point पर रहेगा कि नहीं हाँ अगर यहां से reverse होता है तो हम लोग को 450 500 करने के लिए मिल सकता है तो एक अच्छा लेवल पर दिख रहा है लेकि ट्रेट के पीछे लाजिक के है कि यह है कि stretch हो चुका है 3-4 दिन मार्केट गिर चुका है तो अभी हम लोग थोड़ा सा वेट करते हैं कहां पर level मिलता है बहुत अच्छा breakout दिया है बहुत सारे लोग वेट कर रहे होंगे कभी यह reversal देगा तो एवरी राइच पे sell करेंगे तो उसी के लिए एक reversal pending है उलसी अगर reversal मिलता है ठीक है न आ चुका है अल्मुस्ट क्वांटिटी सॉट कम कर सकते हैं क्योंकि से लिमें तो ज्यादा पैसा लगता है stop loss आई पर रहेगा 42 के sell किया मैंने यहां पर हम लोग कभी यहां पर बाइक करना है बाइन थोड़ा सा क्वांटिटी कर सकते बस आपको explain करने के लिए मार्केट कै से रियाट कर सकता है कहां पर मूव होते हैं यहां पर मेरे 100 क्वांटिटी बाइग किया अभी हम लोग का spot पर भी प्राइस आ रहा है समय रहा हूं तिक सार पुल बैक मैं एक प्रेट कर रहा हूं करेंड लेवल से और हम लोग का टार्गेट समय रहा हूं 450 तक का होना चाहि दो सी और मार्केट करता है या फिर एसलेट करता है अम लोका सम्हेर राउंड उसी लेफल के आसा फास होगा अब लोगों का समय यही यह वह ब्राइक हो जाया लेकिन आज मार्केट पार ना चाहिए और सबसे बेश्ट यह है कि नहीं आज फिन निफ्टी का एक्सपारी है और फिन निफ्टी अगर आप लोग देखोगे 17,500 के आसपास round level होता है तो generally क्या होता है यह पहले 500 के नीचे ब्रेक किया और try करेगा 540,50 इस लेवल के आसपास close करने के लिए यह बहुत टाइब होता है कि नहीं अगर imagine करो एक round level है 18,000 तो पहले यह 18,100 चला जाता है लेकिन closing फिर इसके नीचे आ जाता है तो यह सारे round level इस तरीके से react करता है next party day तो आज अगर यह मिल गया तो बहुत अच्छा है तो हम लोगो spot पर अभी तक entry नहीं मिला है लेकिन अगर आप देखो कि options charts के अंदर break कर दिया entry मिल गया spot बस मैं wait कर रहा हूं कभी है 39,200 यह level break कर दे तो हमारा stop loss यहां लग गया और मेरा target somewhere around 450 रहेगा हम लोग wait करेंगे scalp नहीं करेंगे यह reversal के लिए प्लान करेंगे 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 किने किस तरीके साब देखोगे कि के let me see them पैसा कितना है तो आपको समझ में आएगा के मैंने कितना fund सी उच किया है 367 तो चलो मैं और थोड़ा सा quantity sort भी कर सकता हूं तो यहां पर मैंने और कुछ quantity 25 quantity और sort किये तो 50 quantity वहां sort हुआ और अभी हम लोग का fund यहां पर खतम हो चुका होगा क्योंकि 4-5 लाग कुछ था नहीं 2 लाग है तो और कुछ quantity sort कर देते हैं let's say 50 quantity okay 25 quantity होगा उससे ज्यादा नहीं होगा अभी रिवर्सल आना start हो चुका है जो हम लोग expect कर रहे तो 75 quantity यहां पर 100 quantity यहां पर है तो अभी हम लोग का total funds use हुआ है somewhere around 5-4 पॉइंट something यूज हुआ है बस मेरा explanation यही है बस wait करेंगे 14 रुपय का profit हो चुका है लागे सेटनो trades आपको मिलेंगे बस आपको wait करना है कि तो market का तो hardly हम लोग को 1000-2000 का कुछ नुकसान होगा लेकिन अगर turn around हो गया यहां से यह 520-550 अगर finnifti close करता है तो bank nifti भी try करेगा 450-500 के आसपास पहुचने के लिए आज का दिन एक pause बनाएगा that means a continuation candle बनाएगा इस तरीके से daily पे फिर Wednesday Thursday onwards यह फिर fall करेगा तो तभी trading का मज़ा है क्योंकि जितने लोग sort कि उनलों को profit मिलते जा रहा है उन लोग और जितने लोग sort नहीं कर पाए उन लोग वेट करेंगे कहां पर हमको लोग को मिलेगा 500 तक उतना तक प्लान है और stop loss हम लोग का fix a trade लेने से पहले तो चलो अभी हम लोग को देखेंगे 2,300-2,400 इस तरीके से चल रहा है विल सी बट एक reversal हम लोग perfect एक reversal यहां पर क्याच किया है अभी हमको वेट करना है क्या यहां से सच में profit मिलता है यह ऐसे लिट होता है अगर अभी ऐसे लिट होगा I'm fine क्योंकि एक अच्छा हम लोग ने पॉज प्लान किया अगर यहां से यह उपर की तरफ जा रहा है ठीक है नहीं जाता है तो यहां पर एक SL जा रहा है ठीक है विल सी अगर एक पॉइंट में आपको यहां पर बताऊं तो मैंने इंदमनी अगर आप लोग देख रहे होंगे 39,500 क्योंकि मेरा टारगेट वहां तक है 455 तो हमको अच्छा प्रॉफिट मिल सकता है और मैंने कॉल ओप्सन बाई किया है 39,200 यहां स्लाइटली इंदमनी पर बाई किया है तो इसे क्या होगा अगर मोमेंटम आता है हम लोग जैस तरीके होता है लेकिन अगर आप 800-900,000 पॉइंट इस तरीके से आप प्लान कर रहे हो तो आउट अप दमनी ऑफ्सन बाई ज्यादा प्रॉफिटबल होता है आप अगर देख रहे होंगे बहुत अच्छा एक पूल बैक दिया है अब तक तो थोड़ा सा हम लोग का स्टॉपल से भ पर मतलब सब्स्टेंड करता है थोड़ी देर के बाद तो यह ट्राय करेगा आज एक रेंज बाउंट इस तरीके से क्लोज देने के लिए क्योंकि आपको पता है दो दिन से और ज्यादा पैसा नहीं कमाया है तो फिर निफ्टी आज डे है तो चांसे से कि नहीं क्लोज कर करना चाहिए तो प्रबाबिलेटी आर वेरी आएक ने एक रिवर्सल करके 300 के आसपास क्लोजिंग करना चाहिए था कैंडल लेकिन क्लोज नहीं कर पाया फिट से यहां से सेल अपा रहा है यही था कि नहीं एक क्लोजिंग अगर इसके उपर कर देता तो हम लोग उतरा कंफ 400 तच करते ही साथ और 300 के आसपास अगर क्लोजिंग देता तो हम कंफिटबल और हो जाता है लेकिन फाइंड नो इशू अभी आप देख रहे हों कि किस तरीके से यह अल्मुच 10,000 के आसपास इसका मितलब क्यापिटल हो चुका है 300 के आसपास अगर यह निकल जाता है क्लो 100 लेवल के अंदर उन लोगों का प्लान होगा किने यहां पर हम लोग आट करें तो दा स्टॉप लोस कम रहेगा हम लोग एक्जैक्ट रिवर्सल पॉइंट के असपास प्लान किया है लागे सट किने में ट्रेडर हूं तो मैं चोटे-चोटे एसल देता रहता हूं एंड उ लोग एक्सपार ही है वीकली तो डिफिनेटल यह ट्राय करेगा क्लोजिंग 500 के आसपास यह अभी 300 के उपर निकल चुका है हम लोगों को 11,000 के आसपास प्रॉफिट हो रहा है 11,000 प्रॉफिट भी कुछ खराब नहीं हो था हम लोगों को बाइंग में प्रॉफिट मिला से वीडियो देखे हो कि दर लोगों को समझ में आगे किने जो पॉइंट में आपको बता रहा हूं पहला पॉंट 5-4 दिन से मार्कुट गर रहा है चांसे से यह continuation candle होता है अगर इस तरीके daily candle बनाएगा तो यह selling आया तो यह reversal करेगा तो उसी probability के हिसाब से हम लोगों ने trade किया और अभी slow and steady हम लोगों को अगर पॉइंट आप यहां पर नोटिस करोगे बार बार आपको यह profit दिख रहा होगा लेकिन यह quantity भी आप धियान में रखो बस हंड्रेड है तीन सो से लेकर अल्मोस्ट साथ पॉइंट या 64 इसके पॉइंट मतलब अल्मोस्ट सिक्टी पॉइंट ऑप्सन बाइंग में capture करन 300 के उपर हम लोग सोच रहते नहीं दिया नीच आया और यहां पर देखेंगे हमारा क्लासिकल पैटन आ सकता है डबलो पैटन तो अगर यह गलती से क्रॉस करता है 39,300 तभी हम लोग यहां पर डबलो पैटन मानेंगे यह लोग सब्टेंट किया यहां पे एक स्विंग बना के तरफ क्योंकि सेलिंग में तो क्यापिटल ज्यादा लगेगा तो हम लोग बाइंग के तरफ थोड़ा आड कर सकते हैं और वेट कर सकते हैं 400 450 टार्गेट के लिए ओके तो फाइनल यहां पर बेस क्रिएट कर रहा है मैं यहां पर जैसे डिसाइड किये थे एक बाई करें होगा confirmation हुआ नहीं था थोड़ा सा पहले हम लोग ने बाई किया अगर यह 300 टच करेगा तो बहुत अच्छा प्रॉफित हो सकता है अभी यहां पर एक बेस क्रिएट कर रहा है लेट इट इट एपन अगर यह नीचे आता है तो बहुत बड़ा एसल नहीं होगा लेकिन अग लेकिन हम लोग थोड़ा सा चा रहे है कि नहीं यह 550 के आसपास 17,000 550 के आसपास कहीं पर निकल जाए समय अरूपर कहीं पर जाए और मुझे दिख रहा है कि नहीं हो सकता है कि 500 भी टच कर जाए तो हम लोग थोड़ा सा क्योंगी कल आपको याद होगा सेलिं किस तरीके से आ सब्सक्राइब करता है तो हम लोग और इसके साथ और होप नहीं रखेंगे कि नहीं हमको प्रॉफिट देगा ओके आपको समझ में आ गया होगा पहले हम लोग 302 के आसपास अन अबरेज पर्चेस किये थे अब यह 315 हो गया है क्योंकि हम लोग ने और 50 क्वांटिटी एड कर लिए एक पॉइंट आप यहां पर नूटिस करोगे अगर आप देखोगे अभी 3000 यहां पर प्रॉफिट चल रहा है यह दोनों का रिजन यह किने यह 75 में इतना चल रहा है 150 क्वांटिट उन उनका है मिल गया था बहुत अच्छा profit दिया लेकिजरब स्लो हो गया तो फिर आपका options स्लिंग स्लेइत प्रॉलिट देने लगा यह कम के लयाल लेकिन अगर फृटसे पैटन मिल चुका है यहां पर बस ही अगर क्रॉस करेगा और 300 तो हम लोग को मिनीमम 400 का टार्गेट यहां पर होना चाहिए अगर और क्रॉस करता है तो 450 इस लेवल के असपास हम लोग का टार्गेट होना चाहिए अभी सम्वेर रांड 6000 के असपास कुछ प्रॉफिट दिख रहा है और यहां पर हम लोग को 5000 के असपास प्रॉफिट दिखना स्टार्ट हो गया है विल वेट एक बर ब्रेक कर दे यह लेवल क्योंकि यहां पर एक स्विंग बनाया था तो डबलो पैटन कंफरमेशन कर दे बड़ जिस तरी कैसे दिख रहा है बहुत अच्छा दिख र रहा है ओके ग्यारा आजा टोटल हम लोग को 18-19,000 का प्रॉफिट हो रहा है तो बहुत साल लोग अभी यहां पर बाइंग करेंगे दीरे-दीरे हम लोग का अल्रेडी आड है तो हमको वेट करना इधर इसल और टार्गेट लिगन आपको यह समझ में आ गया होगा आज सब्सक्राइब करता है प्राइस रिवर्सल आ सकता है स्टॉप लॉस का ट्रेल करना चाहिए ऑफ्सन बाइंग सेलिंग यह कब आपको प्रॉफिटबल हो सकता है बिएबियर कैसा होता है बहुत सारे पॉइंट किस तरीके से लुक लाइक कि नहीं दरे-दरे कॉन्फिदें का प्रॉफिट आ चुका है और उफसन सेलिंग हम लोग के लिकिने अफसन सगर बाइंग में देखेंगे त्री ट्वेंटिफर और आइन आवरेज चार सत्तर से सची पॉइंट हम लोग को मिल चुका है एच्छे क्वांटिटी के साथ 23,000 हम लोग को यहां पर मिल चुका है सार मोमेंटम में हम लोगों ने बाइग किया क्योंकि यह डबलो पैटन है आपको समझ माय रहा है डबलो पैटन किस तरीके से कब काम करता है कहां पर ट्रेड मिलता है तो एक अच्छा हम लोगों को प्रॉफिट अभी मिल चुका है उल्वेट कहां तक जाता है 27, 28, 360, 376 ए में आप लोगों को नीव चानल के अंदर एक चार्ट पोस्ट किया थे ज़िए अपना ट्रेल कर लो एक सार्ब्री बाइंग के तरप आ सकता है अगर वीडियो नहीं देखे हैं तो में इक काम करूँगा एंड़ स्क्रीन में चानल का लिंग दाल दूंगा आप लोगों जा आज बहुत इच्छा दिन था है कि नहीं मार्केट रिवर्सल प्लान हो सकता है हम लोग ने वेट किया पहला आप मार्केट जो कल का मॉमेंटम था उसको होने दिये सेलिंग उने दिये उसके अभी हम लोग के लिए प्लान कर रहें क्योंकि आज एक्सपारी था प्रोबाबिल लाग capital यूज हुआ होगा और जितने लोग सोचते हैं कम पैसे में पैसा नहीं बता बनता है लेकिन आपको थोड़ा सा होते हैं रिक्स-to-reward के आसपास चल रहा है विशिश मोर देन 10% के आसपास हम लोग को रिटन बिल चुका है और capital की ओपर हम लोग को और क्या चाहिए ओके 455 मोमेंटम प्लेस में था जिस तरीके से डिसकस किये थे लेट मी गो टो एकजिट 48 49 एके फ्लो में 50 निकल गया और आज हम लोग ट्रेडिंग बंद करते हैं कहां 48 चलो ट्रेडिंग बंद करते हैं 47 के आसपास 46,000 आप लोग के लिए इतना प्रोफिट काफी तो चलिए अभी हम लोग मैं आपको एक्जैक दिखा देता हूं ट्रेड कहां पे हुआ लेट में रिफ्रेस्ट ट्रेड आपको यह पसंद आया होगा 15,000 प्लस लाइक आता है तो आने वाले टाइम में जभी भी मैंजे कुछ इंट्रेस्टिंग दिखिया कि नहीं कुछ सीखने के लिए आपको मिले मार्केट किस तरी से टर्न अराउंड हो सकता है रिवर्सल ट्रेंड कहां कंटिनी होना चाहिए साइकलोजी के ओपर कुछ इंपोर्टन पॉइंट्स अगर मिलेंगे मैं आप लोग के वीडियो सकता है मैंने एक स्टॉपलोस रखा कि नहीं यहां तक जाएगा तो हम लोग निकाल देंगे अगर रिवर्सल होगा तो प्रॉफिट आ जाएगा अभी देख रहे हो 581 560 यह जा चुका है 450 यह चुका है हम लोग का 400-450 टारगेट था ठीक है हम लोग को समय रहूंड 10% से ज हम लोगों ने परचेस सेल किया था 427 252 दोनों ही के अंदर प्रॉफिट मिला और यह ओप जितने लोगों ने मेरे वीडियो देखे होंगे एक साफ रिवर्सल आ सकता है लाइब मार्केट अनलेसे निव चानल के अंदर बनाया था पो जाके आप चेक आउट कर सकता है तो वीडियो को लाइक करने में फिट नेक्स्ट वीडियो के अंदर में आपको और साइकलोजी हो गया ट्रेडिंग के ऊपर वीडियो हो गया आपको बता होगा अभी क्लेव फ्रेंस इतना है थैंक्यू